पाद जन्वरी को आप सब के सम्मुख पंजाब में प्रधान मंत्री जी की सुरक्षा को भंग होते देख भारते जनता पार्टी की उर से मैंने कॉंग्रेस सरकार के और कॉंग्रेस के नेत्रत्व के समक्ष कुछ प्रश्णों को प्रस्तुत किया था आज मुझे कहते हुए आनंद की अभीबूती नहीं होती कि एक टेलिविजिन नेट्वर्क ने जिन प्रश्णों को मैंने प्रस्तुत किया उनके कुछ चिंता जनक परिणाम राश्ट के सम्मुख प्रस्तुत किया है पंजाब पुलीस अधिकारियों के बयान एक राश्ट्रिय न्यूस चैनल पर सच को उजागर करते हैं पंजाब पुलीस के एक अधिकारी का ये वक्तव्य के प्रधान मंत्री की सुरक्षा भंग होने की वो सूचना वरिष्ट अधिकारियों को पंजाब की प्रशासन पंजाब की कॉंग्रेस सरकार को देते रहे लेकिन सरकार की ओर से कोई भी ऐसा हस्तक्षेब जो प्रधान मंत्री जी को सुरक्षित कर सके ऐसी कोई भी कारवाई पंजाब की कॉंग्रेस सरकार ने नहीं की मैं अपने प्रश्णों को दुबारा दोहराने के साथ साथ एक नया प्रश्ण उसमें जोडती हूँ डी जी पी ने क्यूं पूरी की पूरी व्यवस्था और रूट सुरक्षित है ऐसा संदेश प्रधान मंत्री जी की सुरक्षा टीम को दिया पंजाब के वो कौन कॉंग्रेस की सरकार के आला अधिकारी है जो इस सूचना इस अलर्ट के बावजूद प्रधान मंत्री जी को सुरक्षित करने के लिए कोई भी कदम नहीं उठा रहे थे पंजाब के आला अधिकारियों को कॉंग्रेस की सरकार के किस नेता ने आदेश दिया के पंजाब में प्रधान मंत्री की सुरक्षा को खंडित किया जाए ये दुर्भाग्य की बात है कि कॉंग्रेस के नेता इस गंभीर परस्थिती को किसी ना किसी हास्यास्पध तरीके से छोटा करने का प्रयास कर रहे हैं पंजाब पुलीस के अधिकारियों का बयान देना कि बार बार उनकी कोशिशों के बावजूद कॉंग्रेस पार्टी के नेत्रत्व ने जान बूच कर प्रधान मंत्री को एक असुरक्षित माहौल में रखा ये ना सिर्फ निंदनिय है बलकि दंदनिय भी लगी ये जी है जडेन। ये जान देना प्रधा एफ निर्वार कि प्रधाद निक देस्ट भी कि अभार थे जे स्ट्रिश्ट अपन्जब बच्छों प्होसा पोसी प्रवीय तर श्रवा प्रवीय गॉजर्श लेच्टार ची अच्मांड लेचार अट्रव अजूज अगार कि दूने कि अची कि अगरिया वा भॉब अंटम एंडन से ट्रवीय प्रव लियुट्ट इन्ट अच्छा प्राजब एक ठाच्ट अवस्ट गान में जुसी नाशनल प्राजी तरह! वोट इस थ्स्त्रमी इसक्सराइब जुटे ए पन्जाब पुलीश फिस जन्यू पूर्माट इन इसन्यूस प्रिपोर फिछ वा लित इन है लिए इसक्राइब in Punjab to bring to light the threat to the security of the Honorable Prime Minister and his root. The question that begets this expose is who in the Punjab Congress-led government continued to deliberately ignore these threats to the Prime Minister's security. Today, I am joined with and by Shri Anil Baluni to reiterate those very questions to the Congress High Command. Why were security measures, which are protocoled for the Honorable Prime Minister, deliberately breached due to the active connivance of the Congress-led government in Punjab, who sought to benefit in the Congress Party from the breach of the Prime Minister's security? If that was, I would have reacted to you 5 January. I am joined with Mr. Shri Anil Baluni to be done. I am joined with Mr. Shri Anil Balune. I am joined with Mr. Shri Anil Baluni. I am joined with Mr. Shri Anil Baluni. How about the return of the Congress-led government? तब कॉंग्रिस के नेत्रित्व में प्रधानमंत्री की असुरक्षा को लेकर, सिक्योरिटी ब्रीच को लेकर जश्न का माहौल था। तद पस्चाथ जब देश भर ने अपने आक्रोश को प्रस्तुत किया, तो गांधी परिवार की राजनेतिक आत्मा जागी। आज जो आपने श्रिमती वाडरा के संदर्व में मुझसे प्रश्न किया है। मुझे ग्यात है कि उन्होंने स्वयम एक इंटर्विव में इस बात को कबूला, कि पंजाब के मुख्यमंत्री ने उनको ब्रीफ किया प्रधान मंत्री की सिक्योरिटी ब्रीच के संदर्व में। प्रश्न ये उड़ता है कि एक नागरिक की क्या सिक्योरिटी क्लियरिंस है कि उनको एक चीफ मिनिस्टर प्रधान मंत्री जी के सुरक्षा प्रोटुकॉल और ब्रीच के संदर्व में। जो डीटेल्स मात्र सुरक्षा एजन्सी या इन्वेस्टिगेटिव एजन्सी तक सीमित होनी चाहिए उसके संदर्व में ब्रीफिंग क्यूं एक प्राइविट सिटिजन को हुआ क्यूं वो प्राइविट सिटिजन जो गांधी परिवार का हिस्सा है एक मैं इतना ही कहूंगी कि मैं मानेनिय सुप्रीम कोड पर टिपनी करना उचित नहीं समझती जिस पैनल का उन्होंने गठन किया है उसके माध्यम से जब फैक्ट्स प्रस्तुत होंगे मेरी पार्टी के ओर से अगर निर्देश होगा तब उस पर टिपनी करना तो मैं निश्चित रूप से करूँगी लेकिन जो मैंने रविंद्र जी को कहा मैं स्तब्दू हूँ कि वो अब तक किसी वत्रकार ने पूछा नहीं कि एक साधारन व्यक्ति उसके पास क्या सिक्योरिटी क्लियरंस थी और वो क्यों इंट्रिस्टेड पार्टी हैं कि प्रधान मंत्री की सुरक्षा किस प्रकार से भंग हुई सुरक्ष्या के प्रधान मंत्री के क्या प्रोटोकॉल है उसके बारे में जानकारी उनको क्यों दी गई मैंने इमानशु जी जब अपना वक्तव्य पांच जन्वरी को दिया तब कहा प्रॉट हम द्या को तैसे पूस्त ौक्ष्ट अप्रण प्रॉड शीतिक ऑ्रॉटोति अविएटीग क्यों जी कि खशिए विए्ट्रेश थे खूस्ट पुटों प्रॉटर्ज थिए्ट्रा विएट आप प्रॉटों गॉटूट उपस्ट्ट अप्रेट विए्म। are you surprised that the congress high command does not speak against those who seek to disintegrate india are you surprised that the congress leadership will not take a position against तोस वो सीक टो ब्रेक इंड या थैंक यू